हेलो क्लास, आज के इस वीडियो में आप सब लोगों का स्वागत है। इस वीडियो में हम इकाई का अंक ज्ञात करना या unit digit फाइंड करने के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए हैं। आप मेरी वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें ताकि आपके मन में अगर कोई भी कन्फ्यूज़न या डाउट्स बचे हैं तो वो क्लियर हो जाएं। शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन नंबर वन क्या है? थर्टी वन की पावर थर्टी वन है इंटू थर्टी टू की पावर थर्टी टू है और लास्ट में थर्टी फाइव की पावर थर्टी फाइव है। तो क्या करना है, इनके इकाई का अंक निकालना है। तो हम क्या करते हैं, जो हमारा बेस नंबर होता है, बेस नंबर यहाँ क्या है, ये थर्टी वन है, ठीक है। तो इस बेस नंबर का हम unit digit या इकाई की नंबर देखते हैं। तो इसकी unit digit क्या है, वन है। तो अगर unit digit किसी नंबर की जीरो वन फाइव या सिक्स होती है तो उसकी unit digit सेम रहती है, ठीक है। इन चार डिजिट के लिए unit digit सेम रहती है। तो थर्टी वन की unit digit क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। और जब अब क्या आया, थर्टी टू है, जब लास्ट में या इकाई की संख्या किसी बेस नंबर की इकाई की संख्या टू एट और थ्री सेवन होती है तब हम क्या करते हैं, उसकी जो पावर होती है, ये पावर थर्टी टू है, इसको हम फोर से डिवाइड करते हैं। जो भी पावर होती है थर्टी टू होगी तो थर्टी टू को फोर से, या जो भी होगी पावर उसको फोर से डिवाइड करेंगे। अगर फोर से ये पूरा पूरा डिवाइड हो जाता है तो टू और एट के केस में क्या होगा, unit digit सिक्स होगी और थ्री एंड सेवन के केस में unit digit वन होगी। ये या ये आप याद रखेंगे। जिन लोगों ने मेरी पहली वीडियो नहीं देखी है वो उसमें जाके देख सकते हैं, सारी डिटेल दी हुई है। तो थर्टी टू की पावर थर्टी टू में थर्टी टू फोर से पूरा पूरा डिवाइड हो रहा है तो इसकी unit digit क्या होगी, सिक्स होगी। अब थर्टी थ्री की पावर थर्टी थ्री है, ठीक है, तो इसमें unit digit क्या है, थ्री है। अब थ्री वाला केस लेते हैं। अब थर्टी थ्री फोर से पूरा डिवाइड नहीं हो रहा। अब यहाँ क्या करेंगे हम, ये हमारा थर्टी थ्री है, थर्टी थ्री फोर से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, फोर एट या थर्टी टू, तो वन रिमाइंडर बच रहा है। जब वन रिमाइंडर बचता है तो ये जो unit digit होती है इसके ऊपर जो भी रिमाइंडर बचता है वो लगा देते हैं unit digit के ऊपर। तो यहाँ unit digit या इकाई की संख्या तीन है तो इसके ऊपर जो रिमाइंडर बच रहा है चार से डिवाइड करने के बाद जो पावर है, पावर को हमने फोर से डिवाइड किया तो क्या बच रहा है, वन रिमाइंडर, तो वन को थ्री के ऊपर लगा देंगे। इंटू थर्टी फोर की पावर थर्टी फोर है, जब फोर या नाइन होते हैं unit digit आधार संख्या के, जो बेस नंबर है उसका डिजिट फोर या नाइन होते हैं इकाई की संख्या, तब क्या होता है, अगर एन बराबर सम है या पावर अगर सम संख्या है, जो पावर है या घात है अगर वो सम संख्या है तब क्या होता है, चार के केस में unit digit सिक्स हो जाती है और नौ के केस में क्या होता है, unit digit वन हो जाती है। और जब वो विषम संख्या है तो unit digit चार के केस में फोर हो जाती है और नौ के केस में नाइन हो जाती है, ठीक है, ये याद रखेंगे। तो यहाँ थर्टी फोर की पावर थर्टी फोर है, थर्टी फोर क्या है, जो पावर है थर्टी फोर है, थर्टी फोर सम संख्या है तो इसकी unit digit क्या हो जाएगी, सिक्स हो जाएगी, ठीक है। ऐसी जब थर्टी फाइव है, इसकी पावर थर्टी फाइव है, जब लास्ट में मैंने बताया था जीरो वन फाइव सिक्स आता है तो unit digit सेम रहती है, पावर कुछ भी हो।
ठीक है, जीरो नहीं होना चाहिए क्योंकि किसी की भी पावर अगर जीरो होगी तो वन हो जाएगा। तो यहाँ unit digit क्या हो जाएगी, यहाँ unit digit फाइव हो जाएगी। अब इनको मल्टीप्लाई कर देते हैं, फाइव सिक्स जा थर्टी और सिक्स थ्री जा एटीन, तो कितना आया एटीन इंटू थर्टी। अब देखिए ये दोनों नंबर मल्टीप्लाई में और unit digit थर्टी की जीरो है तो हमेशा unit digit जीरो ही रहेगी। अगर किसी नंबर दो, दो या दो से ज़्यादा नंबर मल्टीप्लाई हो रहे हैं सिर्फ मल्टीप्लाई के केस में, और किसी एक नंबर की unit digit जीरो है तो unit digit हमेशा जीरो रहेगी जब अगर नंबर मल्टीप्लाई हो रहे हैं तब। तो इसकी यूनिट क्या होगी, जीरो ही रहेगी। आप मल्टीप्लाई करके देखेंगे तब भी जीरो आएगी। तो आप एग्जाम में मल्टीप्लाई नहीं करेंगे। अगर unit digit जीरो आ जाती है किसी एक नंबर की और सारे नंबर मल्टीप्लिकेशन में है तो उसकी unit digit जीरो ही रहेगी। और मल्टीप्लाई करके आप अपना टाइम वेस्ट मत कीजिएगा एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो इस पूरे की unit digit क्या आ गई, जीरो हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number two. One hundred twenty three की पावर थर्टी वन है इंटू नाइनटीन की पावर सेवेंटी थ्री का इकाई का अंक निकालना है। अब ये बताइए, जब हम क्या है बेस नंबर का हम unit digit देखते हैं तो यहाँ बेस नंबर क्या है वन ट्वेंटी थ्री है, तो इसकी unit digit क्या है थ्री है। तो जब थ्री सेवन या जब लास्ट में या unit digit की जगह टू एट थ्री सेवन होते हैं तब हम क्या करते हैं, जो पावर होती है इसको फोर से डिवाइड करते हैं। ठीक है, तो थर्टी वन को हम क्या करेंगे फोर से डिवाइड करेंगे तो कितना आ रहा फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, कितना रिमाइंडर बचा, रिमाइंडर जो हो गया हमारा थ्री हो गया। तो जो रिमाइंडर बचता है उसको जो unit digit होती है या इकाई की संख्या होती है उसको ऊपर लगा देते हैं थ्री की पावर थ्री। ठीक है, अगर रिमाइंडर नहीं बचता है तो unit digit वन हो जाती है, लेकिन यहाँ रिमाइंडर थ्री बच रहा है। ठीक है, तो unit digit थ्री की पावर थ्री में जो भी आएगी वो होगी। अब जब नाइनटीन की पावर क्या है सेवेंटी थ्री है, तो यहाँ नाइनटीन में unit digit या इकाई की संख्या क्या है नाइन है, और इसकी जो पावर है वो सेवेंटी थ्री विषम है। ठीक है, जब नाइन की पावर कोई विषम संख्या होती है तब उसकी unit digit क्या होती है, उसकी unit digit नाइन होती है, तो इसकी unit digit नाइन ही रहेगी। ठीक है, अब, अब यहाँ क्या आया थ्री की पावर थ्री कितना हो गया, बराबर थ्री की पावर थ्री ट्वेंटी सेवन हो गया इंटू नाइन। अब इसकी मल्टीप्लाई कर देंगे नाइन सेवन दा सिक्सटी थ्री, ठीक है, नौ दूनी अट्ठारह और twenty four, two forty three हो गया। तो इसकी unit digit कितनी हो गई थ्री हो गया, तो इसकी unit digit थ्री आ गई। ऐसे कोई भी नंबर होगा कितनी ही पावर होगी, आपको बस याद रखना है जो मैंने पहली वीडियो में बताया था वो तीन नियम आपको याद रखने हैं और सारे क्वेश्चन आपके हल हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री है।
क्वेश्चन नंबर थ्री है four thirty four into three fifty five into one hundred sixteen into two hundred twelve into five hundred forty three into eighteen. ये सारे नंबर जो हैं ये मल्टीप्लिकेशन में हैं, तो इनके गुणनखंड में इकाई का अंक क्या होगा वो निकालना है। जब ये नंबर मल्टीप्लिकेशन में होते हैं तब हम क्या करते हैं, इनकी जो जो भी नंबर है उनकी जो unit digit होती है, जैसे यहाँ फोर थर्टी फोर में unit digit क्या है, फोर है, ठीक है। थ्री फिफ्टी फाइव में unit digit या इकाई की संख्या फाइव है, वन हंड्रेड सिक्सटीन में इकाई की संख्या क्या है या unit digit सिक्स है। तो जो इनकी unit digit होती है हम उन्हीं को मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। Four into five into six into two into three into eight, सबकी यूनिट यूनिट या इकाई की संख्या जो है वो हमने ले ली और उनको मल्टीप्लाई कर रहे हैं। और फोर फाइव या कितने हो गए, ट्वेंटी हो गए। अब हमें सबको मल्टीप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि यहाँ एक जीरो आ गया इकाई की संख्या में और सारे नंबर हमारे क्या है, मल्टीप्लिकेशन में है, ठीक है। तो इसकी इकाई की संख्या या unit digit क्या होगी, जब unit digit किसी एक नंबर की जीरो आ जाती है और सारे नंबर मल्टीप्लिकेशन में होते हैं तो उसकी unit digit हमेशा जीरो ही रहती है। तो इसकी unit digit क्या हो गई, जीरो हो गई। तो ऐसे आप क्वेश्चन देखकर ही सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर है, one hundred fifteen into four hundred thirty two into four hundred eleven into one hundred fifty seven के गुणनफल में इकाई का अंक क्या होगा। तो इन, इसका हमको unit digit निकालनी है। तो मैंने अभी बताया था लास्ट क्वेश्चन में, ऐसे जब मल्टीप्लिकेशन में नंबर होते हैं तो क्या करते हैं, उनके जो नंबर होते हैं उनकी हमको क्या है, इकाई की संख्या मल्टीप्लाई करनी होती है। तो 115 में unit digit क्या है, फाइव है। 432 में unit digit क्या है, टू है। 411 में unit digit क्या है, वन है। और 157 में unit digit क्या है, सेवन है, ठीक है। अब इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, फाइव टू जा टेन इंटू सेवन, ठीक है, टेन इंटू सेवन। तो यहाँ एक नंबर में unit digit जीरो आ गई। अगर हम इसको मल्टीप्लाई भी करते हैं तो कितना आएगा, सेवेंटी आएगा, ठीक है। अगर कई सारे नंबर होते हैं तो किसी एक नंबर में unit digit जीरो हो जाती तो उसकी unit digit जीरो ही होती है। अब सत्तर में unit digit क्या है, जीरो है, तो इसकी unit digit क्या होगी, जीरो ही होगी, या इकाई की संख्या जीरो होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव है, three twenty six into twenty four minus twenty seven into ninety two में इकाई का अंक क्या होगा। तो हम क्या करते हैं, इन दोनों के इकाई का अंक क्या होगा, ये पहले नंबर में इकाई का अंक या unit digit सिक्स है, दूसरे में unit digit क्या है, फोर है, माइनस पहले नंबर में unit digit क्या है, सेवन है, दूसरे नंबर में unit digit क्या है, टू है। तो ये कितना आया, ट्वेंटी फोर आया, माइनस फोर्टीन आया, ठीक है। तो इसमें फोर माइनस फोर कितना हो जाएगा, unit digit से unit digit माइनस कर देंगे, कितना होगा, जीरो हो जाएगा। तो इसकी unit digit क्या होगी, जीरो आ जाएगी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, वन थर्टी फोर की पावर टू हंड्रेड ट्वेंटी फोर में इकाई का अंक क्या होगा? जब जो बेस नंबर आपका क्या है वन थर्टी फोर है, तो मैंने बताया था जो बेस नंबर या आधार संख्या होती है इसमें फोर या नाइन होते हैं और इसकी जो पावर होती है वो एक सम संख्या होती है। क्या होती है? अगर सम संख्या होती है, ठीक है, पावर अगर सम संख्या होती है तब केस क्या होता है, तब फोर के केस में इकाई का अंक सिक्स होगा और नाइन के केस में unit digit या इकाई का अंक वन होगा। अगर विषम संख्या होगी तब unit digit फोर के केस में फोर होगा और नाइन के केस में ये फोर है, फोर के केस में फोर होगा, नाइन के केस में नाइन होगा। तो बताइए वन थर्टी फोर में टू हंड्रेड ट्वेंटी फोर क्या है? टू हंड्रेड ट्वेंटी फोर जो है इवन नंबर है, ठीक है। तो टू हंड्रेड ट्वेंटी फोर ये पावर जो है इवन नंबर है या सम संख्या है, तो लास्ट में बेस नंबर में लास्ट में क्या है, इकाई की संख्या फोर है। जब फोर होता है इकाई की संख्या और उसकी पावर सम होती है तब क्या होता है, इकाई की संख्या सिक्स आती है, ठीक है। तो इसकी इकाई का नंबर क्या हो जाएगा या unit digit सिक्स हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वन थर्टी फोर की पावर टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव है, तो जो हमारा बेस नंबर है इसकी unit digit या इकाई की संख्या क्या है, फोर है, और इस पर जो पावर है two hundred twenty five, two hundred twenty five जो है विषम संख्या है, ठीक है, विषम संख्या है। तो इसकी इकाई का अंक क्या हो जाएगा, इसका इकाई का अंक फोर ही होगा, तो इसका इकाई का अंक फोर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन है, ट्वेंटी टू की power thirty two into eighteen की पावर सिक्सटी फोर का इकाई का अंक क्या होगा? तो यहाँ जो बेस नंबर है ट्वेंटी टू है, तो इसका unit digit या इकाई की संख्या टू है और इसकी पावर थर्टी टू है, ठीक है। तो थर्टी टू को हम क्या करते हैं, जब यूनिट संख्या या unit digit हमारी टू एट और थ्री सेवन होती है तो जो पावर होती है, पावर को हम क्या करते हैं, फोर से डिवाइड करते हैं। अगर ये पूरा पूरा डिवाइड हो जाता है तो टू और एट के केस में सिक्स होगी और थ्री और सेवन के केस में वन होगी। क्या चीज़, इकाई की संख्या। तो यहाँ हमारा टू है unit digit और इसकी पावर थर्टी टू है, तो थर्टी टू फोर से डिवाइड हो रहा पूरा पूरा, कोई रिमाइंडर नहीं बच रहा है, तो इसकी unit digit क्या हो जाएगी, सिक्स हो जाएगी। यहाँ क्या है, एटीन है, तो unit digit क्या है, एट, एट की पावर क्या है, सिक्सटी फोर, तो सिक्सटी फोर भी किससे डिवाइड हो रहा है, पूरा पूरा फोर से, ठीक है। तो इसकी भी unit digit क्या होगी, इसकी भी unit digit सिक्स होगी। अब दोनों मल्टीप्लाई हो गए, कितना हो गया, थर्टी सिक्स, तो इसकी unit digit क्या हो गई, सिक्स हो गई, ठीक है। तो इसकी unit digit सिक्स हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट है, क्वेश्चन नंबर एट है, ट्वेंटी थ्री की power twenty five into seventeen की पावर एट्टीन। तो यहाँ जो बेस नंबर है उसकी unit digit या इकाई की संख्या क्या है, थ्री है। तो ट्वेंटी थ्री में इकाई की संख्या थ्री है। तो जब थ्री होती है तो हम क्या करते हैं, उसकी पावर को फोर से डिवाइड करते हैं। तो ट्वेंटी फाइव को हम क्या करेंगे, फोर से डिवाइड करेंगे, क्या आएगा, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर। तो क्या बचा, वन रिमाइंडर बचा। रिमाइंडर क्या बचा, वन बचा। तो जो रिमाइंडर बचता है उसको हम क्या करते हैं, जो unit digit या unit digit या इकाई की संख्या क्या है, थ्री है, उसके ऊपर लगा देते हैं। तो थ्री की पावर वन है, ठीक है। तो थ्री की पावर वन कितना हो गया, थ्री हो गया। तो इसका unit digit क्या आएगी, थ्री आएगी। अब ये सेवनटीन है, सेवनटीन की पावर एटीन है। तो सेवन के केस में भी सेम होता है, एटीन को हम क्या करेंगे, फोर से डिवाइड करेंगे जो पावर है, चार चौक सोलह, रिमाइंडर क्या बचा, टू बचा, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, जो unit digit इसमें क्या है, सेवन है, तो सेवन की पावर टू लिख देंगे। जो रिमाइंडर बचता है उसको जो unit digit होती है उसके ऊपर हम लगा देते हैं। तो कितना आया, फोर्टी नाइन आया। तो इसकी unit digit क्या हो गई, नाइन हो गई। तो इस वाले की unit digit नाइन हो गई और इस वाले की थ्री आई थी। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं, ट्वेंटी सेवन की पावर नाइन्टी सिक्स। तो जो बेस नंबर है या आधार संख्या है क्या है, ट्वेंटी सेवन है, और ट्वेंटी सेवन में जो unit digit है वो हमारी सेवन है। और जब unit digit सेवन होती है और उसकी पावर को हम फिर क्या करते हैं, फोर से डिवाइड करते हैं। नाइन्टी सिक्स को हम फोर से डिवाइड करेंगे, चार दूनी आठ, चार चौक सोलह, तो पूरी पूरी डिवाइड हो रही है। तो उस केस में unit digit क्या होती है, उस केस में unit digit वन होती है, ठीक है। तो इसकी unit digit कितनी हो जाएगी, वन हो जाएगी, ट्वेंटी सेवन की पावर नाइन्टी सिक्स की। अब थर्टीन की पावर क्या है, ट्वेल्व है। यहाँ जो बेस नंबर है इसकी unit digit या इकाई की संख्या थ्री है और इसका पावर कितनी है, ट्वेल्व है। तो टू एट थ्री सेवन का केस सेम ही है, हम पावर को क्या करते हैं, फोर से डिवाइड करते हैं, ट्वेल्व को फोर से डिवाइड करेंगे तो ये पूरा पूरा डिवाइड हो रहा है। तो इसकी इकाई की डिजिट या unit digit क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी, ठीक है। मान लें कभी आप भूल जाते हैं कि फोर से डिवाइड करना है और फिर अगर रिमाइंडर आ रहा तो unit digit क्या होगी और रिमाइंडर नहीं आ रहा तो unit digit क्या होगी, वो मैं सॉल्व करके बता देता हूँ। जैसे unit digit थ्री है आपकी, तो थ्री की पावर टू अगर लेंगे तो क्या हो जाएगा, नाइन, ठीक है। थ्री की पावर फोर लेंगे तो क्या हो जाएगा, नाइन इंटू नाइन, ठीक है, तो एट्टी वन आता है, तो unit digit वन हो जाती है। अगर फोर से डिवाइड हो जाता है तो थ्री की जो unit digit है थ्री, तो उसकी पावर अगर फोर से पूरी पूरी डिवाइड हो जाती तो उसकी unit digit वन होगी। अगर वन आप भूल जाएं तो थ्री की पावर फोर करके देख लेना कितना आ रहा है, उसमें जो unit digit होगी वही होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन है, 59 की पावर 32 इंटू सेवेंटी फोर की पावर 166 का इकाई का अंक क्या होगा? तो यहाँ बेस नंबर 59 है, 59 में unit digit या इकाई की संख्या क्या है? 9 है। और 74 में बेस क्या है आपका? 74 है, इसकी unit digit या इकाई की संख्या क्या है? 4 है। तो 9 और 4 का केस बताया था मैंने। हम इसमें क्या करते हैं, हम इसमें पावर देखते हैं, सम है या विषम है। जो पावर या जो घात है वो इवन नंबर है, ठीक है, इवन नंबर है या ऑड नंबर है। अगर इवन नंबर होगी या सम संख्या होगी तो 4 के केस में 6 होगा unit digit और 9 के केस में क्या होगा, 1 होगा। अगर ऑड होगी, ऑड नंबर, तो 4 के केस में क्या होगा, 4 होगी और 9 के केस में 9 होगी। तो अब बताइए 59 की पावर 32 है, तो 32 क्या है, जो पावर है वो इवन संख्या या सम संख्या है। तो उस केस में जब 9 unit digit होता है और सम संख्या होती है तो उसकी unit digit 1 हो जाती है। और यहाँ 74 है, इसकी पावर क्या है, 166 है, तो 166 क्या है, ये भी सम संख्या है, तो इसकी unit digit क्या हो जाएगी, 6 हो जाएगी। तो 6 इंटू वन कितना हो गया, 6 हो गया, तो इसकी unit digit क्या हो गई, 6 हो गई। तो ये आज कुछ मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए हैं। अगर वीडियो ये आपकी समझ में नहीं आती है तो इससे पहले मैंने वीडियो में समझाया है कि unit digit कैसे निकालते हैं, वो डिस्क्रिप्शन लिंक पर जाकर मेरी वीडियो देख सकते हैं। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। Thank you.